सर्दी, खांसी, जुकाम, फेफड़ों में और गले में जमा हुआ कफ तुरंत बाहर निकलेगा दोस्तों। ऐसा उपाय आपको बता रही हूँ। अगर आपको अभी अभी सर्दी, खांसी, जुकाम हुआ है तो भी आपका एकदम ठीक हो जाएगा। काफी समय से अगर कफ जमा हुआ है गले में या फेफड़ों में तो भी आपका कफ तीन दिन में पूरा बाहर निकल जाएगा। बिना पैसों का और बहुत ही ज्यादा फायदेमंद हंड्रेड परसेंट कारगर उपाय आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको भी ऐसी समस्या है ना तो आप इसे सिर्फ तीन दिन आजमा के देख लेना, आपको इससे बेहद फायदा मिलेगा। तो इस नुस्खे के लिए दोस्तों हमें कुछ भी बाहर से खरीदने की आवश्यकता नहीं है। ये देखिए, ये हमने अमरूद के पत्ते लिए हैं और अमरूद हमारे घर में, घर के आसपास कहीं भी अमरूद का पेड़ मिल जाता है। आप अमरूद के फायदे तो जानते ही होंगे, लेकिन अमरूद से ज्यादा अमरूद की पत्तियों के फायदे होते हैं। अमरूद को कहीं-कहीं पेरू भी बोलते हैं और कहीं-कहीं जामफल भी बोलते हैं। हमारे यहाँ इसको अमरूद ही बोला जाता है। अगर आप इसका कोई दूसरा नाम जानते हो तो कमेंट बॉक्स में बताना ताकि और लोगों को भी पता चल जाए। तो इसके हम पांच पत्ते लेंगे, ज़्यादा बड़े हैं तो तीन भी ले सकते हैं और छोटे साइज़ के हैं तो आप पांच पत्ते ले लीजिए। पत्तों को अच्छे से रगड़ के धो लीजिए या फिर थोड़ी देर पानी में डुबा के रख दीजिए। ये जो मिट्टी है अच्छे से गल जाएगी और फिर आराम से उतर जाएगी। इनको इस तरह अच्छे से रगड़ के धो लीजिए ताकि जो भी धूल मिट्टी है वो सब निकल जाए। और धोने के बाद इनकी ये जो डंडी है ना, इन्हें तोड़ लीजिए और ये जो बीच वाली डंडी होती है ना, इसको निकाल दीजिए क्योंकि इसका टेस्ट बड़ा कसैला होता है और फिर पीने में अच्छा नहीं लगता। तो इस तरह तोड़ के ये डंडी अलग कर देंगे इसकी। आप इसे जब भी पिए ना, ताज़ा ताज़ा बनाकर ही पिए, एक बार में ज़्यादा बनाकर ना रखें। आप ये डंडी इनकी निकाल दीजिए। एक कप के लिए आपको यहाँ एक गिलास पानी लेना है दोस्तों। जब पानी गर्म हो जाएगा तो ये जो पत्ते हमने धोए हैं ना, ये इसमें डाल देंगे और इसको हमने चार पाँच मिनट अच्छे से पकाना है ताकि ये जो पत्ते हैं इनका सारा अर्क इस पानी में आ जाए और ये एक गिलास पानी एक कप रह जाए। अभी सर्दियां हैं और सर्दियों में कफ वगैरह बहुत ज़्यादा जम जाता है तो उसको उखाड़ने के लिए हम इसमें और भी चीज़ें डालेंगे। इसमें हम ये दो इलायची डालेंगे और ये देखिए तीन चार लौंग हैं, तीन आप लौंग ले लेना और पांच हम काली मिर्च लेंगे और एक कप के हिसाब से छोटा टुकड़ा अदरक का लेंगे। अगर आप इस तरह की ये रेमेडी गर्मियों में बनाएं तो ये काली मिर्च लौंग आप अवॉइड कर दीजिए, गर्मियों में नहीं डालनी है क्योंकि बहुत गर्म तासीर की होती है ये। तो ये देखिए इनको मसालों को मैंने कूट लिया है, लौंग, काली मिर्च, इलायची ये इसमें डाल देंगे और ये अदरक भी मैंने कूट लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से अभी पकने देंगे। अगर आपको चाय पीने की आदत है ना दोस्तों, तो आप इसमें थोड़ी चाय पत्ती भी डाल लीजिए। और अगर आप चाय नहीं पीते तो चाय पत्ती को अवॉइड कर दीजिए और इसको अच्छे से पका लीजिए। चाय का भी और सारे इन मसालों का फ्लेवर इसमें आ जाना चाहिए अच्छे से। जिनको भी कफ की बलगम की समस्या है ना दोस्तों, उनको गरम गरम चीज़ों का सेवन करना चाहिए। गरम चाय, गरम पानी, गरम खाना खाना चाहिए। ठंडी चीज़ों के सेवन से उन्हें बचना चाहिए। अब आती है मीठे की बात। आपने इसमें मिश्री नहीं डालनी है और ना चीनी डालनी है। अभी सर्दियां हैं तो हम इसमें गुड़ डालेंगे या फिर आप इसमें शहद डाल सकते हैं, लेकिन शहद अभी नहीं डालना होता, उबलते में शहद नहीं डालते, गिलास में छानने के बाद डालते हैं। लेकिन शहद हर टाइम सबके घर में नहीं होता दोस्तों, तो हम इसमें गुड़ डालेंगे। एक कप के हिसाब से आप छोटा टुकड़ा गुड़ का ले लीजिए और ये देखिए मैंने तोड़ लिया है, तो ये इसमें डाल देंगे और थोड़ा पकने देंगे, गुड़ भी अच्छे से इसमें पिघल जाएगा। और ये हमारी रेमेडी तैयार हो गई है। इसको गरम-गरम ही हम गिलास में छान लेते हैं। और ये जो पत्ते हैं ना, ये बेकार हो गए हैं, अब इनको हम फेंक देंगे। ये रेमेडी हमारी बनके तैयार हो गई है दोस्तों। इसको आप सुबह शाम दो टाइम पीना, तीन दिन आप पी के देख लेना दोस्तों। तीन दिन में ही आपकी जो एलर्जी है ना, खांसी जुकाम जैसी, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसको आपको गरम गरम ही लेना है, तभी आपको इसका ज्यादा फायदा मिलेगा। आप देखेंगे आपका कफ जिस दिन से आप इसे लेना शुरू करेंगे ना, उसी दिन से निकलना शुरू हो जाएगा और जो पुराना जमा हुआ कफ था ना, वो भी निकल जाएगा। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इसका फायदा उठा सकें। और कमेंट करके जरूर बताना आपको नुस्खा कैसा लगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।